आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और इस खास वीडियो में हम बात करेंगे वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट एक पुराने प्रश्न पत्र को लेकर। और ये जो पेपर हम सोल्व करने वाले हैं ये सेकंड ग्रेड एग्जाम 2018 का है और संस्कृत शिक्षा विभाग की जो भर्ती निकली थी उसका जो पेपर फर्स्ट हुआ था, जीके का फर्स्ट पेपर जो 17 फरवरी 2019 को पेपर हुआ था, उसका जो पहली पारी का जो पेपर हुआ था जीके फर्स्ट पेपर, वो उस पेपर को आज के इस वीडियो में हम सोल्व करने वाले हैं। यानी कि इस वीडियो में आपको पूरे 100 प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि पुराने पेपर में पूछे गए हैं। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये संस्कृत शिक्षा विभाग में जो सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था 17 फरवरी 2019 को, उसका पेपर ये आपके सामने है। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। 200 नंबर का ये पेपर था और 200 नंबर का ही पेपर आपके 2022 में होगा और ये 2 घंटे का ही समय मिलेगा। टोटल प्रश्नों की संख्या आपके 100 होगी और अधिकतम पूर्णांक आपके 200 नंबर का होगा। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है और इनमें नेगेटिव मार्किंग भी थी, तो हर बार ही नेगेटिव मार्किंग होती है, एक बटा तीन भाग है जिसमें नेगेटिव मार्किंग रहती है, तो ये हमें विशेष ध्यान रखना होता है इसमें। तो सबसे पहला प्रश्न है इसमें कि सुमेलित कीजिए। एक तरफ लोक देवता दे रखे हैं और एक तरफ जिसमें मुख्य इसमें तीर्थ स्थल दे रखे हैं। तो जैसे सुमेलित करने के लिए इसमें एक तरफ दे रखे हैं लोक देवता और दूसरी तरफ है मुख्य तीर्थ स्थल। तल्लीनाथ जी, तेजा जी, देवनारायण जी, पाबू जी, इनसे संबंधित उनके जो तीर्थ स्थल से उनको इनका मिलान करना है। तो तल्लीनाथ जी का पांचोटा गांव जालोर में सही है ये, तेजा जी का परबतसर नागौर है, देवनारायण जी का आसींद भीलवाड़ा है और पाबू जी का है कोलू गांव फलोदी जोधपुर। तो इस प्रकार का जो मिलान है वो कौन से ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है? पहले में ए, दूसरे में बी, तीसरे में डी और चौथे में सी। अपना जो इसका करेक्ट आंसर है वो चौथा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4, जिसमें सही उत्तर दे रखा है। चौथा ऑप्शन अपना जो इसमें सही है, पहले में ए, दूसरे में बी, तीसरे में डी और चौथे में सी। प्रश्न संख्या 2, दूसरा नंबर का प्रश्न है कि संत पीपा के गुरु कौन थे? रामानुज, कबीर, रामानंद और शंकराचार्य। संत पीपा के गुरु कौन थे? तो संत पीपा के गुरु थे रामानंद। रामानंद संत पीपा के गुरु थे। प्रश्न संख्या 3 है अपने इसमें कि आदिवासियों का कुंभ किस मेले को कहा जाता है? बाणगंगा का मेला, पुष्कर का मेला, सुरसुरा का मेला, बेणेश्वर का मेला। तो जो बेणेश्वर का मेला है इसको आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो चौथा ऑप्शन हो जाएगा, बेणेश्वर मेला, जिसको हम आदिवासियों का कुंभ भी कहते हैं।
प्रश्न संख्या चार, चौथा प्रश्न है, बुद्धि विलास जो ग्रंथ है ये किसके द्वारा लिखे गए हैं? तो इसके लेखक का नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन दे रखा है कृष्णा आडा, बखत राम शाह, बांकीदास, नरोत्तम दास। तो बुद्धि विलास जो ग्रंथ है वो लिखा गया था बखत राम शाह। बखत राम शाह शाह के द्वारा ये बुद्धि विलास ग्रंथ लिखा गया था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका बुद्धि विलास बखत राम शाह। अगर आप सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड या रीट किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर प्रतिदिन रात्रि नौ बजे क्विज होती है जिसको आप प्रतियोगिता उस क्विज में भाग लेकर आपका जो जीके है उसको और बूस्ट कर सकते हैं। तो आप ज़रूर वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, नीचे लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पांचवा प्रश्न है, संयुक्त राजस्थान का जो अप्रैल 18 अप्रैल 1948 को उद्घाटन किसने किया था? तो संयुक्त राजस्थान 18 अप्रैल 1948 को जो उद्घाटन किया गया था उनका इसमें से उत्तर बताना है। ऑप्शन ए माणिक्यलाल वर्मा, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी और के एम मुंशी। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा इसमें जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो इसमें इनका उद्घाटन किया गया था। मैं जो आपको आंसर बता रहा हूँ ये ऑफिशियल आंसर किससे बता रहा हूँ जो बोर्ड की ओर से जारी की गई थी आरपीएससी की ओर से, वही आंसर की से आपको मिलान यहाँ पर करवाए जा रहे हैं। प्रश्न संख्या छः है, निम्नलिखित में से किस देवी को शिशु रक्षक लोक देवी माना जाता है? तो चौथ माता, छींच माता, ग्यावर माता, महामाया माता। तो जो महामाया माता है इसको चेचक या शिशु रक्षक देवी के रूप में भी जाना जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा चौथा ऑप्शन, छठे में चार महामाया माता। जो शीतला माता है चाकसू में उसको चेचक रक्षक की देवी के रूप में जाना जाता है। प्रश्न संख्या सात है अपना इसमें कि 1936 में मेघाराम ने किस स्थान पर बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की थी? तो बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना वैद्य मग्गाराम के द्वारा 1936 में कौन से स्थान पर की गई थी? बीकानेर में, कलकत्ता में, मुंबई में, सॉरी बम्बई में और अजमेर में। तो ये जो बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी वो बीकानेर शहर से बाहर की गई थी और इसका सही उत्तर है कलकत्ता। कलकत्ता में जो इसकी स्थापना हुई थी 1936 में और इसके संस्थापक जो थे वो संस्थापकर्ता जो थे वो वैद्य मग्गाराम थे। 1936 में इसकी स्थापना की गई थी। प्रश्न संख्या आठ है इसमें कि राजस्थान का उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम का विस्तार क्रमशः कितना है? देखो इसमें पहले उत्तर से दक्षिण है और फिर है पूर्व से पश्चिम, तो पहले उत्तर से दक्षिण का बताना है फिर पूर्व से पश्चिम बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है वो 826 और आठ सौ उनसत्तर हो जाएगा। ऑप्शन इसका जो सी है वो बिल्कुल करेक्ट है। 826 और आठ सौ उनसत्तर इसके बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई जो हम देखते हैं, उत्तर में श्री गंगानगर के कोणा गांव से दक्षिण में बांसवाड़ा के बोरकुंड गांव तक ये 826 किलोमीटर है। और फिर पूर्व से पश्चिम तक की बात करें तो धौलपुर राजाखेड़ा के कटरा सिलान से और इधर आ जाएगा हमारा सम तहसील कटरा जैसलमेर। तो यहाँ तक का जो भाग है वो आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर है। पूर्व से पश्चिम आठ सौ उनसत्तर है। और उत्तर से दक्षिण की बात करें, उत्तर से दक्षिण की बात, तो उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो 826 किलोमीटर है। पूर्व से पश्चिम जो अपना है वो आठ सौ उनसत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोड़वाड़ प्रदेश को यह भी कहा जाता है, तो गोड़वाड़ प्रदेश को और किस नाम से जाना जाता है? लूणी जवाई बेसिन, गग्गर का मैदान, चंबल बेसिन या काली सिंध बेसिन। तो गोड़वाड़ प्रदेश को और किस नाम से जाना जाता है, इसका उत्तर हमें बताना है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका लूणी जवाई बेसिन। गोड़वाड़ प्रदेश को लूणी जवाई बेसिन के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न संख्या 10 है इसमें, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर किस प्रकार की जलवायु मिलती है? तो इन तीनों जिलों में एक तो है श्री गंगानगर और फिर है इसमें हनुमानगढ़ और बीकानेर, इन तीनों जिलों में किस प्रकार की जलवायु मिलती है वो हमें इसमें बताना है। तो B W S W, B S H W, C W G और ए डब्ल्यू। तो बीकानेर, हनुमानगढ़ और गंगानगर में जो जलवायु मिलती है उसका नाम है B W H W. Correct answer हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। प्रश्न संख्या ग्यारह, ग्यारहवां क्वेश्चन है, किशनगढ़ जो चित्रशैली है उसका संरक्षक जो नागरीदास सावंत सिंह थे, इनकी मृत्यु कहाँ हुई? किशनगढ़ में, आगरा में, जोधपुर में, वृंदावन में। तो किशनगढ़ के जो संरक्षक थे, शैली चित्रशैली के जो संरक्षक थे सावंत सिंह नागरीदास, इनकी मृत्यु जो हुई थी वो वृंदावन में हुई थी। करेक्ट आंसर इसमें वृंदावन। वैष्णव संप्रदाय को मानने वाले थे ये, तो इनकी जो मृत्यु है वो अंतिम दिनों में ये वृंदावन चले गए थे, इनकी मृत्यु वहीं वृंदावन में हुई थी। प्रश्न संख्या बारह है अपने कि स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान में सुरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? बावन पॉइंट तीन आठ प्रतिशत, अड़तालीस पॉइंट पाँच छः प्रतिशत, पचपन पॉइंट छः चार प्रतिशत और छप्पन पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत। जो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 है उसके अनुसार हमें सुरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत इसमें बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा इसमें छप्पन पॉइंट सॉरी पचपन पॉइंट छः चार प्रतिशत। ये जो इसमें सुरक्षित वन क्षेत्र का प्रतिशत है जो फॉरेस्ट रिपोर्ट आई थी 2017 वाले उसके अनुसार। प्रश्न संख्या तेरह है, इसमें आपको सूची एक से सूची दो को मिलान करना है।
तो इसमें एक सूची में तो दे रखी है फसलों के नाम और दूसरी सूची में उसकी उच्च उपज की जो किस्म है वो दे रखी है, उन्नत किस्में। तो हमें मिलान करना है। तो सबसे पहले गेहूं है, तो गेहूं ये गेहूं की जो किस्म है वो हो जाएगी राज तीन हज़ार सतहत्तर, ये गेहूं की उत्तम किस्म है। फिर बात करते हैं हम इसमें जौ की, तो जौ की जो उत्तम किस्म है वो है इसमें आर डी बीस पैंतीस। बात करते हैं बाजरा की, तो बाजरा की आर एच बी थर्टी इसकी उन्नत किस्म है और मक्का की जो उन्नत किस्म है वो माही कंचन इसकी उन्नत किस्म है। तो पहले में चार, दूसरे में तीन, तीसरे में दो, चौथे में एक, ये किस्में दिखाई दे रहे हैं। तो ये है अपना ऑप्शन नंबर एक, जो फर्स्ट ऑप्शन है उसी में दिखाई दे रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला। प्रश्न संख्या चौदह है, राजस्थान में पुगल नस्ल किसकी है? बकरी की है, भेड़ की है, गाय की है या ऊंट की है? तो पुगल जो नस्ल है, पुगल एक बीकानेर को पहले पुगल भी कहा जाता था, तो इसका जो करेक्ट आंसर वो भेड़ हो जाएगा। भेड़ की नस्ल है ये पुगल, करेक्ट आंसर है पुगल भेड़ की नस्ल है। अगला क्वेश्चन है पंद्रहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक बनास नदी की सहायक नदी नहीं है? मानसी, पार्वती, कोठारी, मोरेल। इनमें से कौन सी बनास की सहायक नदी नहीं है? तो ये जो दे रखी है इनमें से ये जो पार्वती नदी है वो बनास की सहायक नदी नहीं, ये चंबल की सहायक नदी है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पंद्रह का बी। बाकी देखो मानसी है, कोठारी भी है, मोरेल भी है, लेकिन ये पार्वती जो है वो बनास की सहायक नदी नहीं है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित में से 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या से संबंधित सही कौन सा है? बच्चों का लिंगानुपात आठ सौ अट्ठासी, महिला साक्षरता का प्रतिशत बावन पॉइंट एक प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत इसमें दे रखा है सोलह पॉइंट नौ प्रतिशत और नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत जो दे रखा है पच्चीस पॉइंट एक प्रतिशत। तो इनमें से कौन सा कथन सही है वो हमें इसमें ढूंढना है। तो प्रश्न संख्या जो सोलह है इसका करेक्ट आंसर है, एक तो इसमें पहला सही है, एक तो बच्चों का लिंगानुपात सही दे रखा है आठ सौ अट्ठासी और महिला साक्षरता का प्रतिशत भी बावन पॉइंट एक बिल्कुल सही है, लेकिन ये सी और डी गलत है, ये इसमें नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका अपना फर्स्ट ऑप्शन ए और बी। प्रश्न संख्या सत्रह, एक तरफ पर्यटन केंद्र दे रखे हैं और दूसरी तरफ उससे संबंधित जिला है, हमें इसमें मिलान करना है। सूची एक को सूची दो के साथ में मिलान करना है। पर्यटन केंद्र है फूल सागर, गागरोन का किला, जगदीश मंदिर और किराड़ू मंदिर। ये कौन कौन से जिले में है ये हमें बताना है। तो देखो किराड़ू मंदिर बाड़मेर में है, जगदीश मंदिर उदयपुर में है, गागरोन का किला झालावाड़ में है और फूल सागर बूंदी में है। तो ए में मिल रहा है तीन, बी में मिल रहा है चार और सी में दो और डी में एक। ये जिसमें मिल रहे होंगे वो अपना जो बिल्कुल सही उत्तर है, तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। प्रश्न संख्या अठारह, अठारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? तो डेयरी विकास निगम की जो स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पिचहत्तर। तो डेयरी विकास की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ पिचहत्तर में की गई थी। राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ पिचहत्तर में की गई थी। प्रश्न संख्या उन्नीस है, निम्नलिखित में से किस महासागर में सबसे बृहत मध्य सागरीय कटक स्थित है? तो इसमें अंध यानी कि अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर और हिंद महासागर। तो जो अंध महासागर है जिसको हम अटलांटिक महासागर भी कहते हैं, इस महासागर में सबसे बृहत मध्य सागरीय कटक स्थित है। ए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीसवें में ए। प्रश्न संख्या बीस, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन जो सम्मेलन है 2018 का, वो कहाँ आयोजित हुआ था? पेरिस में हुआ था, बोन में हुआ था, या जेनेवा में, या फिर कैटोवाइस में? तो ये जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन है 2018 वाला, ये कैटोवाइस में आयोजित किया गया था। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कैटोवाइस। प्रश्न संख्या इक्कीस है, विश्व के किस प्रदेश में गरजते चालीसा पर चलती है? तो कौन सा ऐसा प्रदेश है जिसमें गरजते चालीसा चलती है? दस डिग्री दक्षिण से तीस डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य, चालीस डिग्री उत्तर से पचास डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य, और तीसरा है चालीस डिग्री दक्षिण से पचास डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य, चौथा है इसमें दस डिग्री उत्तर से दस डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य। तो जो गरजते चालीसा है वो चालीस डिग्री दक्षिण से पचास डिग्री दक्षिण के मध्य में चलती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवां, बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि ऑस्ट्रेलिया का जो क्षेत्र है वो अंटार्कटिका से अधिक है, यूरोप का क्षेत्र दक्षिण अमेरिका से कम है, उत्तरी अमेरिका का क्षेत्र यूरोप और ऑस्ट्रेलिया के संयुक्त क्षेत्र से अधिक है। अब हमें क्या करना है, इनके आधार पर सही कोड का चयन करना है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो देखो पहला ऑप्शन इसमें गलत हो गया कि ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्रफल अंटार्कटिका से अधिक है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है। तो अपना जो सही हो जाएगा यानी कि जिसमें ए है वो तो इसमें बिल्कुल गलत है। तो देखो ये फर्स्ट ऑप्शन कट जाएगा, थर्ड कट जाएगा और फोर्थ कट जाएगा क्योंकि इन सब में ए है। तो अपना जो उत्तर हो जाएगा वो दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा, दूसरा बी और सी इसमें सही है।
बी और सी दोनों इसके सही कोटेशन है। तेईसवां क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से कौन से राज्य की सीमा बांग्लादेश से संयुक्त नहीं है? इनकी किस देश की, किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? देखो मेघालय, मेघालय की तो लगती है, त्रिपुरा की भी लगती है, पश्चिम बंगाल की भी लगती है, लेकिन जो चौथा ऑप्शन है नागालैंड, इस नागालैंड की सीमा बांग्लादेश के साथ में नहीं लगती है, तो अपना जो सही उत्तर हो जाएगा वो नागालैंड हो जाएगा। नागालैंड की सीमा बांग्लादेश के साथ में संयुक्त रूप से साझा नहीं होती है, तो करेक्ट आंसर अपना हो जाएगा नागालैंड। अगर आप सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड या किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और प्रतिदिन रात्रि नौ बजे अगर आप जीके क्विज में भाग लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए Telegram group के लिंक से आप ग्रुप ज्वाइन करें और वहां पर आप प्रतिदिन रात्रि नौ बजे क्विज का एंजॉय ले सकते हैं। प्रश्न नंबर चौबीस है, इसमें भागीरथी अलकनंदा से मिलती है तो कहाँ पे मिलती है, उसको क्या कहा जाता है? देवप्रयाग, विष्णुप्रयाग, कर्णप्रयाग या रुद्रप्रयाग? तो भागीरथी अलकनंदा से जो मिलती है उसको देवप्रयाग के नाम से जाना जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें देवप्रयाग। अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां क्वेश्चन, जुलाई के अंत में अंत उपोष उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र स्थित होता है। पाँच डिग्री उत्तर से पाँच डिग्री दक्षिण अक्षांश के आसपास, पंद्रह डिग्री उत्तर से बीस डिग्री उत्तर अक्षांश के आसपास, दस डिग्री उत्तर से पंद्रह डिग्री उत्तर अक्षांश के आसपास, और चौथा ऑप्शन है इसमें बीस डिग्री उत्तर से पच्चीस डिग्री उत्तर अक्षांश के आसपास। तो करेक्ट आंसर इसका जो जुलाई के अंत में, जुलाई में अंत उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र है जिसको I T C Z के नाम से जाना जाता है, ये पच्चीस डिग्री, बीस डिग्री उत्तर से पच्चीस डिग्री उत्तर अक्षांश के बीच में पाई जाती है। करेक्ट आंसर इसमें जो चौथा ऑप्शन है वो वाला। प्रश्न संख्या छब्बीस, विगत कुछ दशकों से भारतीय कृषि परिदृश्य में कौन सी नवीन प्रवृत्ति देख, देखने को मिलती है? तो कृषि का व्यापारीकरण, कृषि क्रियाओं में विविधता और सी ऑप्शन है कृषि का निगमीकरण। तो इनमें से कौन सी नवीन प्रवृत्ति देखने को मिलती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा अपना फर्स्ट ऑप्शन इसमें ए और बी, <clears throat> व्यापारीकरण और कृषि क्रियाओं में विविधता, इनकी फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें सही है। प्रश्न संख्या सत्ताईस, महाद्वीपों को उनकी जनसंख्या के अनुसार सही अवरोही क्रम में जमाना है, कौन सा सही है वो हमें बताना है। सबसे पहले इसमें एशिया, अफ्रीका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका, तो ये अपना सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पहले एशिया आता है, उसके बाद में अफ्रीका, यूरोप और दक्षिण अमेरिका। यही इसमें जो करेक्ट आंसर है इसका हो जाएगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, भारत के संविधान की किस अनुसूची के तहत राज्य में राज्यपाल द्वारा मंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई जाती है? पहली सूची, दूसरी, तीसरी और चौथी। तो जो सूची नंबर तीन है, तीसरी सूची है, इसमें किसी भी मंत्री को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई जाती है। तो शपथ से संबंधित जो अनुसूची है वो तीसरी है। करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। उनतीसवां प्रश्न है, राज्यपाल की शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? इनमें से कौन सा सही नहीं है? राज्यपाल धन विधेयक को पुनर्विचार हेतु राज्य विधानमंडल को लौटा सकता है। राज्यपाल किसी विधेयक को भारत के राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित कर सकता है। राज्य विधानमंडल में विश्रांति काल में राज्यपाल द्वारा अध्यादेश प्रख्यापित किया जा सकता है और राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ऑप्शन है, राज्यपाल धन विधेयक को पुनर्विचार हेतु राज्य विधानमंडल को लौटा सकता है। तो ये कथन गलत है, बाकी तीनों ही इसमें सही है। तीसवा प्रश्न है, किसी राज्य की मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होगी? अठारह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत, सोलह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत। तो अपने राजस्थान में दो सौ विधायक और तीस मंत्री बन सकते हैं, तो इसका हो जाएगा मतलब होता है कि वो पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका चौथा ऑप्शन पंद्रह प्रतिशत। देखो तीस इकतीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय उद्योग भारत के विभाजन से नकारात्मक रूप से प्रभावित हुए? लौह इस्पात उद्योग, चीनी उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग और जूट उद्योग। तो नकारात्मक रूप से जो प्रभावित हुए, एक तो सूती उद्योग और एक जूट उद्योग, ये दोनों ही नकारात्मक रूप से प्रभावित हुए हैं। तो सी इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी और डी। प्रश्न संख्या बत्तीस, राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इनमें से कौन सा सत्य नहीं है वो बताना है। आयोग के सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाएंगे। पहले इस कथन इसमें गलत हो गया क्योंकि आयोग का जो सदस्य होता है उसका नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जाती है, ये गलत है इसमें। बाकी दूसरा इसमें सही है कि आयोग के सदस्य अपने पद से भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जाएंगे, ये बिल्कुल संभव है। तीसरा है इसका आयोग के सदस्यों का कार्यकाल अपने पद ग्रहण करने से छः या बासठ वर्ष की आयु से जो भी पहले हो होगा, ये भी सही है। आयोग के सदस्य संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति हेतु पात्र होंगे, तो ये भी बिल्कुल सही है।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन कि आयोग के जो सदस्य हैं इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, ये गलत है, ये सत्य नहीं है, बाकी तीनों ही ऑप्शन इसमें सही है। प्रश्न संख्या तैंतीस, तैंतीसवां क्वेश्चन है, मुख्य सचिव के कार्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों को सावधानी से पढ़िए। पहला ऑप्शन है वह मुख्यमंत्री का प्रमुख सलाहकार होता है, दूसरा ऑप्शन है वह राज्य लोक सेवाओं का प्रमुख होता है, तीसरा ऑप्शन है वह राज्य के राज्यपाल का प्रमुख सलाहकार होता है। तो प्रश्न संख्या तैंतीस में से कौन सा कथन सही है वही हमें बताना है। तो इनमें से जो एक और दो है वो बिल्कुल सही है कि मुख्यमंत्री का सलाहकार होता है, बिल्कुल सही है, और मुख्यमंत्री राज्य लोक सेवकों सेवाओं का प्रमुख होता है, ये भी सही है। लेकिन जो तीसरा ऑप्शन है कि वह राज्य के राज्यपाल का प्रमुख सलाहकार होता है, ये गलत है। तो अपना उत्तर हो जाएगा एक और दो, तीसरा वाला उत्तर अपने सही हो जाएगा। देखो अगला प्रश्न है इसमें चौंतीसवां, राजस्थान में पंचायत समितियों की कुल संख्या इकतीस दिसंबर 2018 को यथा विद्यमान है, दो सौ निन्यानवे, दो सौ पिचासी, दो सौ पिचानवे और तीन सौ पिचानवे। इकतीस दिसंबर 2018 तक की इसमें पूछा है कि राजस्थान में कुल कितनी पंचायत समितियां हैं, वो हमें इसमें बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दो सौ पिचानवे। अब आपको कमेंट करना है कि वर्तमान में, ठीक है, इकतीस दिसंबर 2021 तक, इकतीस दिसंबर 2021 तक राजस्थान में कितनी पंचायत समितियां हैं, इनकी संख्या आपको कमेंट, कमेंट बॉक्स में लिखनी है। अगला प्रश्न है, ग्राम सभा की गणपूर्ति कितनी है? कुल सदस्यों का आधा भाग, कुल सदस्यों का चौथाई, कुल सदस्यों का दसवां भाग, कुल सदस्यों का पांचवा भाग। तो देखो ग्राम सभा की जो गणपूर्ति होती है वो कुल सदस्यों का दसवां भाग होता है, एक बटा दस भाग होता है, वो इसमें होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है छत्तीसवां, राजस्थान में ग्राम पंचायत के सरपंच, उप सरपंच तथा वार्ड पंच ये जो अपना त्याग पत्र है वो किसे संबोधित करते हैं? जिला प्रमुख को, विकास अधिकारी को, जिला जो पंचायत समिति होती है उसके प्रधान को, या फिर जिला कलेक्टर को। तो जो चाहे वो सरपंच है, उप सरपंच है या फिर वार्ड पंच है, ये अपना जो त्याग पत्र है वो हमेशा जो विकास अधिकारी होते हैं उन्हीं को देते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा विकास अधिकारी। अगला क्वेश्चन है सैंतीसवां, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का पद रिक्त होने की स्थिति में अध्यक्ष के रूप में कौन कार्य करता है? फर्स्ट ऑप्शन, राज्यपाल सदस्यों में से आ, किसी एक को अध्यक्ष प्राधिकृत कर सकता है, मुख्यमंत्री सदस्यों में से किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में प्राधिकृत कर सकता है, राष्ट्रपति एक नए अध्यक्ष की नियुक्ति करेंगे, और डी ऑप्शन है इसका चौथा कि गृह विभाग के मंत्री किसी भी सदस्य को अध्यक्ष के लिए रूप में कार्य करने के लिए प्राधिकृत कर सकते हैं। तो सैंतीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा कि राज्यपाल के द्वारा जो सदस्य हैं उनमें से किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में प्राधिकृत कर दिया जाएगा।
प्रश्न संख्या अड़तीस देखो कि भारतीय संविधान के स्रोतों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही सुमेलित नहीं है। कानून निर्माण की जो प्रक्रिया है वो ग्रेट ब्रिटेन, नीति निर्देशक तत्व या आयरलैंड से, न्यायिक पुनरावलोकन यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका से, और अर्ध संघात्मक सरकार ये स्विट्जरलैंड से। तो इनमें से कौन सा कथन सही सुमेलित नहीं है वो हमें बताना है। तो अपना जो चौथा कथन है कि अर्ध संघात्मक सरकार ये स्विट्जरलैंड से ली गई है, तो ये इसमें गलत है, ये स्विट्जरलैंड से नहीं ली गई थी। बाकी देखो कानून निर्माण की प्रक्रिया ग्रेट ब्रिटेन से ही है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व ये आयरलैंड से लिए गए, न्यायिक पुनरावलोकन संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए थे। प्रश्न संख्या है उनचालीस, निम्नलिखित में से राज्य भारत शासन अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है, ये बताना है। इनमें से कौन सी भारत शासन अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है? तो देखो पहला ऑप्शन इसमें संघ और प्रांतीय स्वायत्तता, दूसरा है केंद्र में द्वैध शासन, तीसरा है समवर्ती सूची का सर्जन और चौथा है प्रांतों में द्वैध शासन। तो उनचालीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा प्रांतों में द्वैध शासन। ये देखो भारत शासन अधिनियम 1935 की विशेषता नहीं है। बाकी संघ और प्रांतीय स्वायत्तता है, केंद्र में द्वैध शासन है और समवर्ती सूची का सर्जन भी है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न संख्या चालीस, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में संपत्ति के अधिकार को भारत के संविधान की मौलिक अधिकारों की सूची से विलोपित किया गया? तो ऑप्शन है इसमें जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई। तो ये जो विलोपित किए गए थे मौलिक अधिकार की सूची से, जो संपत्ति के अधिकार को, उस समय जो प्रधानमंत्री थे वो प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई ये उस समय प्रधानमंत्री थे जब संपत्ति के अधिकार को भारत के संविधान की मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था, विलोपित कर दिया गया था। उस समय पीएम थे मोरारजी देसाई। प्रश्न संख्या इकतालीस इसमें संविधान की उद्देशिका में उल्लेखित हम भारत के लोग संविधान की निम्नांकित विशेषता से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है, इसका क्या मतलब है? पंथ निरपेक्षता है, संप्रभु राज्य है, द्विसदनात्मकतावाद है, स्वतंत्र न्यायपालिका है। तो इकतालीसवें क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो बी ऑप्शन हो जाएगा, संप्रभु राज्य। हम भारत के लोग, इसका मतलब ये है कि संप्रभु राज्य है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की राज्य सरकार ने राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन की अधिसूचना कब जारी की? 16 मार्च 2001 को, 17 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को, 19 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को, 18 जनवरी 1999 को। तो ये जो अधिसूचना जारी की गई थी राजस्थान सरकार की ओर से राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन की अधिसूचना, ये 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को इसकी अधिसूचना जारी की थी। तो करेक्ट आंसर इसका जो होगा वो 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, डी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है तैंतालीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक तरफ दे रखा है राज्य का नाम, दूसरी तरफ दे रखा है गठन का वर्ष। गुजरात, हरियाणा, झारखंड, सिक्किम, इनसे संबंधित इनके वर्ष, गठन का वर्ष दे रखा है। तो इनमें से कौन सा गलत है वो हमें इसमें बताना है। गुजरात की गठन 1960 में हुआ था, हरियाणा उन्नीस सौ छियासठ में, झारखंड 2000 में बना था। लेकिन जो चौथा ऑप्शन है सिक्किम, ये गलत है, ये उन्नीस सौ तिहत्तर में नहीं बना था, ये गठन इसका उन्नीस सौ तिहत्तर में नहीं होता, यही अपना जो सही उत्तर है। अगला प्रश्न है चौवालीसवां, निम्नलिखित में से कौन भारतीय ट्राइबल पार्टी, जिसको हम बीटीपी कहते हैं, जो दक्षिणी राजस्थान की एक नई उभरती हुई पार्टी है, गुजरात और राजस्थान में काफ़ी ये जो आदिवासी एरिया है, ट्राइबल एरिया, वहाँ पर ये काफ़ी लीड कर रही है अब भी। तो ये बीटीपी है, उसके संस्थापक सदस्यों में से एक कौन थे? देखो, छोटू भाई असावा, गोवर्धन जड़फिया, हार्दिक पटेल, चिमन भाई मेहता। तो जो <clears throat> छोटू भाई असावा है ये इस पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। छोटू भाई असावा इसका जो करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वैज्ञानिक दृष्टिकोण शब्द का उल्लेख है? तो यह आप अपन जो मौलिक कर्तव्य पढ़ते हैं, मूल कर्तव्य, उसमें लिखा हुआ है। तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण कौन से क्रम में आता है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत ये उल्लेख मिलता है? इक्यावन क ग में, इक्यावन क अंग में, इक्यावन क च में, इक्यावन क ज में। तो इक्यावन क ज में जिसका उल्लेख मिलता है तो ये अपना उत्तर सही हो जाएगा चौथा ऑप्शन, इक्यावन क ज। जो चौथा ऑप्शन है वो इसमें सही है, इक्यावन क ज। प्रश्न संख्या छियालीस, निम्नलिखित संगठनों में से भारत किसका सदस्य नहीं है? इनमें से किस संगठन का सदस्य भारत देश नहीं है वो बताना है। तो देखो, B M I, B I M S T E C, BIMSTEC, OPEC, G four या ब्रिक्स, इनमें से किसका जो भारत सदस्य नहीं है वो हमें बताना है। तो देखो जो ओपेक है ये इसका अपना देश जो भारत है वो सदस्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है सैंतालीसवां, निम्नलिखित में से निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से किसने उन्नीस सौ अट्ठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी को प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण करवाई थी? K R Narayan, A P J Abdul Kalam, R K Venkataraman और शंकर दयाल शर्मा।
इनमें से किसने जो अटल बिहारी वाजपेयी है उनको उन्नीस सौ अट्ठानवे में शपथ दिलाई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो प्रधानमंत्री को शपथ दिलाई थी उस समय राष्ट्रपति जो थे वो के आर नारायण थे। करेक्ट आंसर हो जाएगा के आर नारायण, प्रथम दलित के आर नारायण जो ये राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन है अड़तालीसवां, भारत के संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर फर्स्ट के अनुसार प्रधानमंत्री होंगे नियुक्त, मनोनीत, चयनित, निर्वाचित। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा कि प्रधानमंत्री नियुक्त होते हैं। करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट ऑप्शन। उनपचास नंबर एक, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करके फिर इसमें सही कोड का चयन करना है। तो सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ दे रखी है घटना और एक तरफ है उसमें संबंधित वर्ष। तो चंपारण जो सत्याग्रह 1917 का है, रोलट एक्ट 1919 में आया था, खेड़ा आंदोलन जो सत्याग्रह हुआ था 1918 में हुआ था और बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था। तो ये ऑप्शन जिसमें मिल रहे होंगे वो अपना जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इसमें जो बी वाला ऑप्शन है वो इसमें सही है। पहले में दो, दूसरे में तीन, चौथे में तीन, तीसरे में चार और चौथे में एक। प्रश्न संख्या पचास है, 2015 में हुए भारत बांग्लादेश समझौते के अंतर्गत भारत की कुल कितनी बस्तियां बांग्लादेश को सौंपी गई? प्रश्न संख्या पचास कि कितनी बस्तियां भारत की बांग्लादेश को सौंपी गई? तो 111 बस्तियां जो है वो बांग्लादेश को सौंपी गई थी, भारतीय बस्तियां। करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन 111। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजनीतिक दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए एक राजनीतिक दल को कितने राज्यों में लोकसभा चुनाव में दो प्रतिशत मत प्राप्त करने चाहिए? तीन राज्यों में, चार राज्यों में, पांच राज्यों में या फिर छह राज्यों में? तो इसका करेक्ट आंसर है लोकसभा की जो दो प्रतिशत मत है वो तीन राज्यों में प्राप्त करनी चाहिए। करेक्ट आंसर इसमें तीन राज्य। बावन नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने पाकिस्तान के साथ बस राजनय प्रारंभ की थी? पीवी नरसिम्हा राव, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और मोरारजी देसाई। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका जो अटल बिहारी जी वाजपेयी उनके द्वारा बस राजनय शुरुआत की गई थी अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है तिरपन नंबर क्वेश्चन, आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 के अनुसार भारत में केवल दो राज्य अपने कुल फसलीकृत क्षेत्र में शुद्ध सिंचित क्षेत्र का 50 प्रतिशत से अधिक रखते हैं।
तो वे दो राज्य कौन से, इनका अपने को नाम बताना है। पंजाब हरियाणा, पंजाब उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश हरियाणा और पंजाब तमिलनाडु। तो दो जो राज्य हैं वो इसमें एक तो पंजाब है और एक आ जाएगा इसमें उत्तर प्रदेश। दूसरा जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर है, पंजाब और उत्तर प्रदेश। ये आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 के अनुसार भारत में जो कुल फसलीकृत क्षेत्र है उसका 50% से अधिक भाग केवल ये दोनों ही राज्य रखते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक गण के सदस्यों के द्वारा किया जाएगा। इस निर्वाचक गण में कौन-कौन शामिल होते हैं वो हमें बताना है। संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य और राज्य विधानसभा के सभी सदस्य। दूसरा ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। तीसरा ऑप्शन है लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। और चौथा ऑप्शन है संसद एवं राज्य विधानमंडलों के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। इनमें से कौन सा ऑप्शन इसमें जो है वो निर्वाचक गण में शामिल होने वाला ऑप्शन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा संसद के दोनों सदनों के जो निर्वाचित सदस्य हैं और राज्य विधानसभा के जितने भी निर्वाचित सदस्य हैं वो ही इसमें भाग लेते हैं। तो दूसरा वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर होगा। कारोबार की सुगमता की रिपोर्ट 2018 के अनुसार भारत का क्रम कौन सा था? 190 देशों में सोवा स्थान, 180 देशों में सोवा, 190 में 130वां, 180 में 130वां। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा 190 देशों में सोवा। ये उस समय के करंट का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, दोहरी गणना की समस्या के कारण राष्ट्रीय आय अधिक अनुमानित हो जाती है, कम अनुमानित होती हो जाती है, अनिर्धारित रहती है या अनिश्चित रहती है। तो अधिक अनुमानित हो जाती है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा अधिक अनुमानित रहती है। आप इसी प्रकार के और पुराने प्रश्न से जुड़े रहने के लिए, इनको हल प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इसी प्रकार के और प्रश्न पत्र जो पुराने पेपर हैं वो यहाँ पर सॉल्यूशन के रूप में मिलते रहें। आपको ये प्रश्न कैसे लगे, ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके आप ज़रूर बताएँ। अगला क्वेश्चन है सत्तावन नंबर क्वेश्चन, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक भारत में औद्योगिक निष्पादन का एक महत्वपूर्ण मानक है। निम्न में से कौन सा संगठन इसे प्रकाशित करता है?
राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय, भारतीय रिजर्व बैंक और आयोग, योजना आयोग। वैसे ये योजना आयोग पुराना है, इसकी जगह अब नीति आयोग आ चुका है, तो ये पुराना नाम है, अब भी नया नाम जो है इसका नीति आयोग है, लेकिन पुराना पेपर है तो उस हिसाब से इसमें योजना आयोग ही दिया गया है। तो प्रश्न नंबर सत्तावन है इसमें, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी ऑप्शन, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय, बी इसका करेक्ट आंसर है। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है, अट्ठावन नंबर प्रश्न है इसमें कि भारत के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के संदर्भ में कौन सा तथ्य सही नहीं है। पहला क्वेश्चन है, यह अधिनियम पचहत्तर प्रतिशत तक ग्रामीण जनसंख्या को अपने में सम्मिलित करता है। दूसरा, यह अधिनियम पचास प्रतिशत तक शहरी जनसंख्या को अपने में सम्मिलित करता है। तीसरा ऑप्शन है, यह अधिनियम कुल जनसंख्या के दो तिहाई के करीब अपने में सम्मिलित करता है। चौथा है, यह अधिनियम चालीस प्रतिशत तक शहरी जनसंख्या को अपने में सम्मिलित करता है। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है वो बताना है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वही सही नहीं है, बाकी तीनों इसमें सही है। यह अधिनियम 40 प्रतिशत तक शहरी जनसंख्या को अपने में सम्मिलित करता है, जो डी ऑप्शन है वो इसमें सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है उनसाठ नंबर प्रश्न, राजस्थान के उप मुख्यमंत्री के रूप में सचिन पायलट के पास जिस विभाग का कार्यभार नहीं है वह बताना है। दोस्तों 2018 में जो परीक्षा हुई थी उस समय सचिन पायलट उप मुख्यमंत्री बने थे, तो उस समय के करंट का क्वेश्चन है ये। अभी वर्तमान में सचिन पायलट जी के पास में कोई भी जो इसमें पद है जो इसमें नहीं है, वो टोंक से भी फिलहाल विधायक हैं। उनसाठ नंबर क्वेश्चन है, तो सचिन पायलट के पास में कौन सा, इसको हम ऐसे ले सकते हैं कि कौन सा उस समय जो विभाग नहीं दिया गया था, सार्वजनिक निर्माण विभाग, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग। तो इनमें से जो सूचना और संचार विभाग है वो सचिन पायलट के पास में नहीं था, बाकी दोनों ऑप्शन जो, जो विभाग है वो सचिन पायलट जी के पास में थे। साठ नंबर क्वेश्चन है, ये भी करंट का क्वेश्चन है उस समय का। राजस्थान के जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है उसके नवनियुक्त मिशन निदेशक कौन है? वीनू गुप्ता, निरंजन कुमार आर्य, के के पाठक या समित शर्मा। तो इसके जो नवनियुक्त निदेशक थे उस समय, ये करंट का क्वेश्चन है उस समय का, तो इसका सही उत्तर है समित शर्मा। समित शर्मा दोस्तों ये चित्तौड़गढ़ के जिला कलेक्टर भी रहे हैं और काफ़ी इंटेलिजेंट इसमें काफ़ी नई नई जो योजनाएँ जो सरकार की लागू करवाने में जो महत्वपूर्ण योगदान है वो समित शर्मा का है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल 2019 की तिथियां क्या है? जो जेएलएफ है 2019 का जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल, इसकी तिथियां बतानी है। 24 से 28 जनवरी और 24 से 28 फरवरी, 14 से 18 जनवरी, 14 से 18 मार्च। तो 24 से 28 जनवरी इसकी जो डेट है ये उस समय आयोजित हुआ था, 24 से 28 जनवरी 2019। ये भी उस समय की करंट का क्वेश्चन है। राजस्थान में हर साल सर्दियों में विभिन्न प्रकार के प्रवासी पक्षी आते हैं, तो कुरंजा जो पक्षी हैं वो जिसको हम डेमोसिल क्रेन के नाम से जानते हैं, बड़ी संख्या में कहाँ पहुंचते हैं उस स्थान का नाम बताना है। सांभर लेक, खींचन, उदयपुर, अजमेर। तो जो खींचन है वहां पर जी इसमें पाए जाते हैं ये पक्षी, कुरंजा पक्षी खींचन। प्रश्न संख्या तिरसठ, दिसंबर 2018 में राजस्थान के पुलिस महानिदेशक किसको नियुक्त किया गया? तो ये भी उस समय का करंट का क्वेश्चन है। कपिल गर्ग, ओपी मल्होत्रा, आनंद श्रीवास्तव, इंदु कुमार। तो इनमें से पुलिस महानिदेशक 2018 दिसंबर में किनको नियुक्त किया गया है? तो इसमें जो सही उत्तर है वो उस समय जो थे वो कपिल गर्ग थे। अभी वर्तमान में राजस्थान के पुलिस महानिदेशक कौन है, इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। अभी वर्तमान में कौन है इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। ये 2018 की जो दिसंबर है उसमें पुलिस निदेशक जो नियुक्त हुए थे वो कपिल गर्ग नियुक्त हुए थे। अगला क्वेश्चन है चौसठ नंबर, राजस्थान में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी द्वारा जीती गई सीटों का अंतर कितना है? सीटों का अंतर बताना है। तो 28, 26, 24, 21। करेक्ट आंसर जो है इसका वो बी ऑप्शन है 26। दोनों की जो जीत का अंतर है वो जीती गई सीटों का जो अंतर है वो 26 सीटों का अंतर इसमें था। प्रश्न संख्या पैंसठ, निम्नलिखित में से राजस्थान की कौन सी महिला भारतीय वायुसेना में सातवीं महिला युद्धक विमान पायलट बनी? प्रिया शर्मा, अवनी चतुर्वेदी, भावना कंत और मोहना सिंह। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का जो करेक्ट आंसर वो है फर्स्ट ऑप्शन प्रिया शर्मा। प्रिया शर्मा जो है वो राजस्थान की सातवीं महिला युद्धक विमान पायलट बनी थी। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान के नवनियुक्त स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो उस समय जो 2018 में स्वास्थ्य मंत्री बने थे उनका नाम बताना है इसमें। रघु शर्मा, प्रताप सिंह, प्रमोद बाया और हरीश चौधरी। उस समय जो नवनियुक्त स्वास्थ्य मंत्री थे 2018 में सरकार बनी थी उस समय, तो वो थे रघु शर्मा, जो केकड़ी से विधायक हैं रघु शर्मा, वो स्वास्थ्य मंत्री थे। अभी वर्तमान में राजस्थान के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। <clears throat> सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, पंद्रहवें विधानसभा चुनाव 2018 के दौरान किस दल के प्रत्याशी की मृत्यु के कारण रामगढ़ अलवर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र चुनाव स्थगित किया गया था? भारतीय जनता पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल। तो ये रामगढ़ अलवर में जो विधानसभा चुनाव के चुनाव स्थगित हुए थे, उसमें जो एक कैंडिडेट की मृत्यु हो गई थी, तो उस कैंडिडेट की जो पार्टी थी उसका नाम बहुजन समाज पार्टी बसपा। आपको कमेंट करना है कि जो बसपा पार्टी है उसके अब जो संस्थापक सदस्य हैं उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। प्रश्न संख्या सड़सठ। अब देखो अड़सठ प्रश्न है, अब से जो आगे के क्वेश्चन है वो बीस प्रश्न आपके साइकोलॉजी के आएंगे। किसने लिप्जिग विश्वविद्यालय में जर्मनी में पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की थी? J B Watson, Francis Galton, William Wundt और जेम्स ड्राइवर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा इसमें विलियम वुंट। विलियम वुंट को आधुनिक जो अमेरिकी मनोविज्ञान है उसका जनक भी कहा जाता है। तो अड़सठ नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा विलियम वुंट। प्रश्न संख्या उनसत्तर, किसने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण और अधिगम से संबंधित है? बी एफ स्किनर ने कहा, या फिर जेम्स ड्राइवर ने, थॉर्नडाइक ने, या फिर क्रो एंड क्रो ने। तो ये जो बातें कही थी कि शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण व अधिगम से संबंधित है, ये बी एफ स्किनर का कोटेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस वर्तमान विधायक ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2010 में स्वर्ण पदक जीता था? तो ये डिस्कस थ्रोअर एक खिलाड़ी है, राजेंद्र राठौड़, खुशवीर सिंह, महादेव सिंह या कृष्णा पूनिया। तो करेक्ट आंसर है ये कृष्णा पूनिया है। ये एक डिस्कस थ्रोअर प्लेयर है और 2010 में कॉमनवेल्थ गेम में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन, कौन से मनोवैज्ञानिक प्रकार्यवाद से संबंधित नहीं है? ठीक है, फंक्शनलिज्म। तो प्रकार्यवाद फंक्शनलिज्म के नाम से जाना जाता है, इससे संबंधित कौन सा नहीं है? तो देखो विलियम जेम्स तो है, जॉन ड्यूई भी है और जेम्स आर एंजल भी है, लेकिन जो टिचनर है 71 का जो करेक्ट आंसर वो टिचनर हो जाएगा। करेक्ट आंसर इसमें टिचनर। अगला क्वेश्चन है, विकास की कौन सी अवस्था में नार्सिसिज्म स्वप्रेम की भावना का गुण अत्यंत प्रबल होता है? ऑप्शन है इसमें शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, आत्म प्रारंभिक वयस्कावस्था में और उत्तर किशोरावस्था में।
72 का जो करेक्ट आंसर है, जो नार्सिसिज्म है वो शैशवावस्था में पाया जाता है। फर्स्ट इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। 73 नंबर क्वेश्चन है, किशोरावस्था को तनाव एवं तूफान की अवस्था किसने कहा? किशोरावस्था को तनाव और तूफान की अवस्था किसने कहा? रॉस ने, वैलेंटाइन ने, स्टैनले हॉल ने या फिर बिग्गी और हंट ने? तो ये जो तनाव और तूफान की अवस्था कहा था ये स्टैनले हॉल के द्वारा किया गया था, कहा गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टैनले हॉल। अगला प्रश्न है, किशोरावस्था के अंत तक मांसपेशियों का भार शरीर के कुल भार का कितने प्रतिशत हो जाता है? तैंतीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत या इक्कीस प्रतिशत? तो 74 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो 45 हो जाएगा, बी पैंतालीस प्रतिशत। किशोरावस्था के अंत तक मांसपेशियों का भार जो है वो शरीर के कुल भार का पैंतालीस प्रतिशत हो जाता है। प्रश्न संख्या पिचहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सी जीन पियाजे द्वारा प्रदत्त मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की विशेषता नहीं है? विचारों की विलोमीयता, संरक्षण, क्रमबद्धता व पूर्ण अंश प्रत्ययों का उपयोग या संकेतात्मक कार्यों का प्रादुर्भाव। तो पिचहत्तर नंबर प्रश्न का जो करेक्ट आंसर है वो डी ऑप्शन हो जाएगा, संकेतात्मक कार्यों का प्रादुर्भाव, ये इसकी विशेषता नहीं है। बाकी देखो विचारों की विलोम विलोमीयता होती है, रिवर्सिबिलिटी होती है और कंजर्वेशन भी होता है, संरक्षण, और फिर ये ऑर्डरिंग का भी सिस्टम हो जाता है इसमें, क्रमबद्धता व पूर्ण अंश का प्रत्यय। अगला क्वेश्चन है छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, बालकों की बुद्धि को मापने के लिए पहला बुद्धि परीक्षण का निर्माण किसने किया? 76 का ऑप्शन ए है J M Cattell, Alfred Binet, Sternberg, Wechsler. तो जो पहला बुद्धि परीक्षण किया गया था वो अल्फ्रेड बीने के द्वारा किया गया था। अल्फ्रेड बीने को बुद्धि का, बुद्धि मापन का जन्मदाता भी कहा जाता है। 77 नंबर क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा घटक गिलफोर्ड द्वारा प्रदत्त बुद्धि के संरचना मॉडल की विषय वस्तु विमा का नहीं है? आकृतिक, संज्ञान, सांकेतिक, शाब्दिक। तो 77 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, इसमें जो कॉग्निशन है संज्ञान वो नहीं है, बाकी तीनों ही इसमें हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है 78 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा क्रेस्मर द्वारा प्रदत्त व्यक्तित्व के शरीर संरचना सिद्धांत का वर्गीकरण का एक प्रकार है? गोलाकृति, आयताकृति, दुर्बल या फिर लंबाकृति। तो 78 नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा इसमें सी ऑप्शन, दुर्बल। करेक्ट आंसर इसका दुर्बल।
अगला क्वेश्चन है अपने इसमें कि बेलक ने व्यक्तित्व मापन के लिए तैयार किए गए बालकों के प्रसंग बोध परीक्षण हेतु इनकी जो आयु वर्ग चुना गया था वो कौन सा था? जीरो से पाँच वर्ष, दो से पाँच वर्ष, तीन से दस वर्ष या पाँच से दस वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी ऑप्शन, तीन से दस वर्ष। जो सी ए टी टेस्ट जो दिया गया था बेलक के द्वारा, उसमें आयु वर्ग तीन से दस वर्ष रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से अधिगम की सही विशेषता नहीं है? देखो, अधिगम कोई परिणाम न होकर एक प्रक्रिया है। अधिगम सदैव प्रक्रिया सदैव ही उद्देश्यपूर्ण होती है। अधिगम अभ्यास, प्रशिक्षण, अनुभव पर आधारित होता है। मूल प्रवृत्ति व प्रतिक्षेपी क्रिया की वजह से व्यवहार में आया परिवर्तन अधिगम है। तो इनमें से कौन सी अधिगम की विशेषता नहीं है, ये हमें बताना है। तो अस्सी का जो चौथा ऑप्शन है, मूल प्रवृत्ति और प्रतिक्षेपी क्रिया, ये अपना जो अधिगम की विशेषता नहीं है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा मूल प्रवृत्ति और संवेग के अनुरूप सही नहीं है, जैसा कि मैकडूगल ने उल्लेख किया था। तो युयुत्सा, भय, निवृत्ति करना, संतान कामना, वात्सल्य, शरणागति, करुणा। तो 81 का जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, युयुत्सा भय नहीं होता है। 81 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 82, सीखने की क्रिया एवं सूझ की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों द्वारा निर्धारित नहीं की गई है? अधिगम की प्रकृति संज्ञानात्मक होती है, बिल्कुल सही है ये तो। अधिगम प्रक्रिया यंत्रवत होती है, मैकेनिकल, ये गलत हो गया इसमें। तीसरा देखते हैं, अधिगम की प्रक्रिया प्रकृति लगभग स्थायी होती है। और चौथा है, सूझ के लिए समस्यात्मक स्थिति के होना आवश्यक है, तो ये बिल्कुल सही है। यही मैकेनिकल वाला सही है। दूसरा कि जो अधिगम प्रक्रिया है वो यंत्रवत होती है। अधिगम प्रक्रिया कभी भी यंत्रवत नहीं होती है, मैकेनिकल रूप में नहीं होती है। 83 नंबर क्वेश्चन है, एक अध्यापक ने कक्षा में पढ़ाया कि हाउस का बहुवचन हाउसेज होता है, तो इसी प्रकार अधिगम में से विद्यार्थी ने माउस का बहुवचन माउसेज कर दिया। यह उदाहरण किस प्रकार के अधिगम स्थानांतरण का उदाहरण है? धनात्मक स्थानांतरण, ऋणात्मक स्थानांतरण, शून्य स्थानांतरण या द्विपार्श्व स्थानांतरण। 83 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाए ऑप्शन है इसमें ऋणात्मक स्थानांतरण।
उसने हाउस का हाउसेस किया तो माउस का माउसेस कर दिया, ये ऋणात्मक स्थानांतरण का उदाहरण है। 84 नंबर क्वेश्चन है, जब एक कर्मचारी अपने अधिकारी पर गुस्सा प्रदर्शित नहीं कर पाता है तो वह घर आने के बाद इसे अपनी पत्नी और बच्चों पर व्यक्त करता है। यह उदाहरण किस प्रकार की रक्षा युक्ति को दर्शाता है? दमन को, औचित्य स्थापन को, तादात्म्यकरण को या फिर विस्थापन को? तो वो है जो विस्थापन की रक्षा युक्ति दर्शाता है। डी वाला इसमें बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है चौथा। पिचासी नंबर क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा घटक क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत से संबंधित नहीं है? डालना, उत्तेजना, विलोपन, स्वतः पुनर्लाभ। तो 85 का जो करेक्ट आंसर है वो ए ऑप्शन हो जाएगा, डालना। डालना का मतलब शेपिंग, शेपिंग स्किनर से संबंधित है, ये जो क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत है पावलोव से संबंधित नहीं है। छियासी नंबर क्वेश्चन है, स्टैनफोर्ड बिने बुद्धि लब्धि परीक्षण के लिए तय मानक के अनुसार सामान्य मंदित बालकों की बुद्धि लब्धि प्रसार क्या है? 50 से 55, 50 55 से लगभग 70, 35 से 40, 35 40 से 55, 50 55 के मध्य, 20 25 से 35 40 के मध्य और 20 से नीचे। तो छियासी नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है, सामान्य मंदित बालकों के लिए स्टैनफोर्ड बुद्धि परीक्षण के अनुसार तय मानक जो है वो बी ऑप्शन है, 35 से 40 से लगाकर 50 से 55 वाला, बी इसका जो करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न नंबर सत्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है? भूख, प्यास, आकांक्षा, निद्रा। इनमें से कौन सा जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है? सत्यासी नंबर क्वेश्चन, ऑप्शन आपके सामने। तो भूख, प्यास और निद्रा थे, लेकिन आकांक्षा जन्मजात प्रेरक नहीं है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अभिवृत्ति की अभिवृत्ति की विशेषता नहीं है? इनमें से कौन सी अभिवृत्ति की विशेषता नहीं है? अभिवृत्ति जन्मजात होती है, अभिवृत्ति स्थायी नहीं होती है या परिवर्तनीय होती है, अभिवृत्ति हमारे व्यवहारों और क्रियाकलापों को प्रभावित करती है, अभिवृत्ति हमेशा वस्तु, परिस्थिति, व्यक्ति इत्यादि के प्रति प्रदर्शित होती है। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ऑप्शन है। ये इसकी विशेषता नहीं है कि भाई अभिवृत्ति जन्मजात होती है, ठीक है, इननेट होती है, ये इसमें गलत है, फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें गलत है, बाकी तीनों ही सही है। अगला क्वेश्चन है नवासी नंबर क्वेश्चन, आहार के उत्खनन से प्राप्त कौन सी सामग्री बाह्य संपर्कों का संदेश संकेत देती है?
देखते हैं इसमें ताम्र उपकरण, सेलखड़ी मनके, लेपिस लाजुली और टेराकोटा मनके। तो जो लेपिस लाजुली है वो बाहरी संकेत तो जो संपर्क है उनका संकेत करती है। सी इसका करेक्ट आंसर है लेपिस लाजुली। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, सात अग्नि वेदिकाओं की पंक्ति प्राप्त हुई। सात अग्नि वेदिकाओं की पंक्ति कहाँ से प्राप्त हुई है यह हमें बताना है। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, आहार से, बैराट से, गणेश्वर से या फिर कालीबंगा से। तो ये जो मिली थी अपने सात अग्नि वेदिकाएं ये कालीबंगा से प्राप्त हुई थी। अपना जो सही उत्तर है वो चौथा ऑप्शन हो जाएगा कालीबंगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, किस पुरा स्थल पर चित्रित शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं? बैराट से, कालीबंगा से, आहार से या बनावली से? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बैराट हो जाएगा। बैराट से शैलाश्रित चित्रित शैलाश्रय प्राप्त हुए, अपना उत्तर हो जाएगा first option A. 92 number question है, रणथंभौर के शासक हमीरदेव चौहान द्वारा किस मंगोल नेता को शरण देने पर अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था? तैमूर खां को, मोहम्मद शाह को, केहबरू को या फिर मोहम्मद खान को? तो अलाउद्दीन खिलजी का जो एक सेनापति मंगोल नेता था जिसको शरण दे दी थी हमीरदेव चौहान रणथंभौर के शासक ने, और उस का जो नाम था वो मोहम्मद शाह था, मोहम्मद शाह। इसी के कारण है जो अलाउद्दीन खिलजी पर रणथंभौर पर है जो हमीरदेव चौहान के रणथंभौर पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। 93 नंबर क्वेश्चन है, नाटक ललित विग्रहराज की रचना किसके द्वारा की गई? हेमचंद्र सूरी, राजशेखर, सोमेंद्र या फिर जो चंद्रवर दाई। तो 93 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सोमेंद्र। 94 नंबर क्वेश्चन है, जालोर में अलाउद्दीन खिलजी का समकालीन शासक कौन था? शीतल देव, कानड़ देव, महलक देव या विसल देव? क्वेश्चन नंबर चौरानवे, 94 का जो करेक्ट आंसर है वो कानड़ देव चौहान होगा और बीस का जो करेक्ट आंसर है कानड़ देव। क्वेश्चन नंबर 95, किस ताम्रपाषाणिक स्थल पर सबसे ज्यादा ताम्र सामग्री प्राप्त हुई है? आहाड़ पर, बैराट पर, कालीबंगा पर या गणेश्वर पर? तो पिचानवे का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा गणेश्वर। छियानवे नंबर क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा गौड़ यानी कि बंगाल में भोज प्रथम का समकालीन शासक था? काकू का, देवपाल, त्रिलोचनपाल या रामभद्र?
तो जो देवपाल है वो बंगाल के थे और ये भोज प्रथम का समकालीन था। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन है, प्रताप ने उन्नीस सौ पंद्रह सौ पिचासी में अपनी नई राजधानी कहाँ स्थापित की? चावंड में, गोगुंदा में, दिवेर में या चित्तौड़ में? तो 97 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा चावंड में। चावंड में इन्होंने अपनी नई राजधानी स्थापित की थी। अगला क्वेश्चन है, जून 1941 में अलवर राज्य प्रजा मंडल द्वारा आयोजित जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन किसने किया? श्री सत्यदेव विद्यालंकार, हरिनारायण शर्मा, कांशीराम गुप्ता, मास्टर भोलानाथ। तो ये जो उद्घाटन किया गया था वो श्री सत्यदेव विद्यालंकार के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, विजय सिंह पथिक से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 99 नंबर क्वेश्चन है, रास बिहारी बोस से के क्रांतिकारी दल से संबंधित है। विद्या प्रचारिणी सभा की इन्होंने स्थापना की थी। सेवा समिति की इन्होंने स्थापना की थी। साधु सीताराम दास के साथ मिलकर एक अखाड़ा स्थापित किया। इनमें से कौन सा कथन सही है इसकी आपको बताना है। तो डी इसका जो करेक्ट आंसर है, चारों ही ऑप्शन इसमें सही है, तो डी अपना है जिसमें सही उत्तर है, चौथा ऑप्शन ए बी सी डी। प्रश्न संख्या 100 और यह आज का अपना अंतिम प्रश्न है। लास्ट प्रश्न से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं ताकि आपको अगले पेपर को जब भी मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इसी प्रकार के पेपर के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। आप प्रतिदिन रात्रि 9 बजे उस ग्रुप में जो प्रश्नोत्तरी होती है उसका एंजॉय कर सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। अंतिम प्रश्न है और एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। किस चौहान शासक का द्वारा जवालीपुर को ज्वालापुर पर परिवर्तित किया? जगदेव के द्वारा, विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा, देवदत्त के द्वारा या अर्णवराज के द्वारा? तो विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा ये जवालीपुर को जावला, ज्वालापुर के नाम से परिवर्तित किया गया था। तो ये आज के इस वीडियो में हमने 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा की। अगले वीडियो में हम इसका जो नेक्स्ट पार्ट है, जो 19 फरवरी 2019 को पेपर हुआ था संस्कृत शिक्षा विभाग में ही सेकंड ग्रेड का, जो सेकंड ग्रुप बी का भी पेपर हुआ था, उसमें भी 100 प्रश्न पूछे गए थे जीके के, तो वो प्रश्नों को हम चर्चा करेंगे। इस पेपर की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। नीचे दिए गए टेलीग्राम के लिंक से आप हमारा जो Telegram group है वो ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको कई सारे पुराने पेपर की पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। और इसी प्रकार की प्रश्नोत्तरी से जुड़े रहने के लिए आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। एक प्रश्न आपको जो जवाब देना है कि महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था? महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था, इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। जल्दी मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।
वंदे मातरम।